गुड मॉर्निंग students आज हम करेंगे वसंत भाग एक के पाठ 17 Saans Saans Mein Baans के शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर। तो पहले हम शब्दार्थ करते हैं। नंबर वन बहुतायत। बहुतायत मीन्स बहुत अधिक। नंबर टू चलन। चलन मीन्स रिवाज। नंबर थ्री उस्ताद। उस्ताद मीन्स गुरु। नंबर फोर जिक्र। जिक्र मीन्स चर्चा। नंबर फाइव माहिर। माहिर मीन्स निपुण। नंबर सिक्स घमासान। घमासान मीन्स भयंकर। नंबर सेवन गठाने। गठाने मीन्स गांठें। नंबर एट मसलन। मसलन मीन्स जैसे कि। नंबर नाइन तर्जनी। तर्जनी मीन्स अंगूठे के साथ वाली उंगली। तो students ये थे हमारे इस पाठ के शब्दार्थ। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। हमारा पहला प्रश्न है, बाँस को बूढ़ा कब कहा जा सकता है? बूढ़े बाँस में कौन सी विशेषता होती है जो युवा बाँस में नहीं पाई जाती? उत्तर, तीन साल से अधिक पुराने बाँस को बूढ़ा कहा जा सकता है। बूढ़े बाँस सख्त होते हैं और आसानी से टूट जाते हैं। युवा बाँस नरम होने के कारण टूटते नहीं हैं। प्रश्न दो, बाँस से बनाई जाने वाली चीजों में सबसे आश्चर्यजनक चीज तुम्हें कौन सी लगी और क्यों? उत्तर, हमें बाँस से बनी टोकरी बड़ी ही आश्चर्यजनक लगती है। टोकरी बनाने के लिए खपचियों की जरूरत होती है। खपचियों को बनाना या चीरना एक कला का काम है। इसे चीरने में बड़े ही निपुण व्यक्ति से काम लिया जाता है। खपचियों की मदद से टोकरियों के बहुत सुंदर सुंदर डिजाइन बनाए जाते हैं। प्रश्न तीन, बाँस की बुनाई मानव के इतिहास में कब आरंभ हुई होगी? उत्तर, बाँस की बुनाई मानव के इतिहास में तब आरंभ हुई होगी जब से इंसान ने हाथ से कलात्मक चीजें बनानी आरंभ की और जब मानव घूम घूम कर भोजन एकत्रित किया करता था।
भोजन के लिए उसे एक डलियानुमा वस्तु की ज़रूरत पड़ी होगी, तभी उसने बाँस की बुनाई से डलिया बनाई होगी। बाद में वह कलात्मक वस्तुएँ बनाने लगा होगा। प्रश्न चार, बाँस देश के किन भागों में बहुत अधिक संख्या में पाया जाता है? उत्तर, बाँस देश के पूर्वी उत्तरी राज्यों असम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा आदि में खूब पाया जाता है। तो students, ये थे हमारे इस पाठ के शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर। आप इसे एक बार फिर से सुनिएगा। Thank you.